Gauahar को याद आ रहे हैं उनके और जैद के dubai वाले दिन। क्या है पूरी स्टोरी बताते हैं इस वीडियो में। Hello, this is Lisa Gangwani. और Gauahar अभी शादी के कुछ दिन पहले, यानी कि अभी कुछ दिन पहले ही होकर आई हैं dubai से। ऐसे में उनको वही दिन बहुत याद आ रहे हैं। 25 दिसंबर को शादी के बंधन में बंधने वाली हैं Zaid Darbar के साथ Gauahar Khan। ऐसे में वो अपने थ्रो बैक पिक्चर को शेयर करके याद कर रही हैं वो दिन जिस पिक्चर में वो नजर आ रही हैं Zaid Darbar और अपनी बहन के साथ। हम आपको बता दें कि अभी Gauahar ज़ैद के साथ चुपचाप एक मिनी वेकेशन पर निकल गई थी और वहां खूब सारा एंजॉय करके वापस लौटी हैं। dubai गई Gauahar ने काफी अच्छे मोमेंट स्पेंड किए, अ, ज़ैद के साथ और अब वापस आ चुकी हैं इंडिया और अपनी त-, अ, शादी की तैयारियों में जुट चुकी हैं। ऐसे में हम आपको बता दें 25 दिसंबर को ये जोड़ा बंध जाएगा शादी के बंधन में और आईटीसी मराठा जो है मुंबई के अंदर स्थित है, ये उनका शादी के वेन्यू की तरह सेट हो चुका है। यहाँ पर इनकी शादी की बुकिंग हो चुकी है। Gauahar और ज़ैद इसी होटल में बंधेंगे शादी के बंधन में अपनी फैमिलीज के साथ। हम आपको बता दें ये एक इंटीमेट सेरेमनी होने वाली है जिसमें दोनों की फैमिलीज नजर आने वाली हैं और सिर्फ कुछ खास दोस्त ही नजर आएंगे इन दोनों की शादी के दौरान और चुपचाप ये लोग अच्छी खासी एक इंटीमेट सेरेमनी में शादी कर लेंगे। इसके अलावा Gauahar अभी, अ, कोई ऐसा प्रोफेशनल काम में बिजी नहीं है, वो सिर्फ अपनी शादी की तैयारियों में बिजी हैं। जिस पिक्चर को उन्होंने शेयर किया है उस पिक्चर में वो बता रही हैं कि उनको किस तरीके से उनके dubai के मोमेंट्स याद आ रहे हैं। उन्होंने जितने अच्छे-अच्छे मोमेंट्स स्पेंड किए हैं ज़ैद के साथ dubai में, वो उनको याद आ रहे हैं। इस पिक्चर में नजर आ रही हैं वो येलो कलर की ड्रेस में, वहीं ज़ैद नजर आ रहे हैं ग्रे कलर की स्लीवलेस टी शर्ट में। तो भाई Gauahar, हम आपको यही कहेंगे शादी के बाद तो कई सारे ऐसे मोमेंट्स आपको मिलने वाले हैं ज़ैद के साथ, तो अभी शादी की तैयारियों पे कंसंट्रेट कीजिए, पुरानी यादें तो ताज़ा होती ही रहेंगी। आप क्या कहना चाहेंगे Gauahar और ज़ैद के बारे में, लिखकर बता दीजिए हमें कमेंट सेक्शन में। साथ ही हमारा चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसी मजेदार खबरें हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।